Hello friends, welcome to my channel. Friends, Mrs Kohli की तरफ से प्यार भरा नमस्कार, सत श्री अकाल, आदाब दोस्तों। एक बार मैं फिर हाजिर हूँ एक नई रेसिपी के साथ। आज हम बनाने वाले हैं बहुत ही ज़्यादा टेस्टी सांभर। जी हाँ, आप इसे Idli, Vada या चावल के साथ इंजॉय कर सकते हैं। तो चलिए फिर देर न करते हुए स्टार्ट करते हैं। तो फ्रेंड्स, ये देखिए मैंने अरहर की दाल ली थी डेढ़ कप के करीब, जिसे मैंने दो तीन बार पानी से अच्छी तरह से धोकर पानी में भिगो कर रख दिया था दो घंटे के लिए। दो घंटा हम इसे भिगो चुके हैं और ये दाल हमारी बहुत अच्छी तरह से फूल चुकी है। आप थोड़े कम समय में भी इसे भिगो कर रख सकते हैं। तो देखिए दाल तो हमारी अच्छी तरह से भीग चुकी है, बनने के लिए बिल्कुल तैयार है सांभर। तो अब मैं इसमें जो वेजीज ऐड करने वाली हूँ ना, वो भी मैं आपको दिखा देती हूँ कि मैं कौन-कौन सी वेजीज इसमें डालने वाली हूँ। तो ये देखिए, ये सभी वेजीज मैंने ली हैं, आप कोई भी ले सकते हैं जो भी आपके घर में अवेलेबल है या जो भी आपको पसंद है। तो मैंने एक टमाटर कटा हुआ लिया है, एक गाजर काट कर ले ली है और थोड़ी सी मैंने फूल गोभी भी ली है और थोड़े से मैंने घिए के पीसेस भी मैंने ले लिए हैं कट करके। तो ये सभी वेजीज मैं ऐड करूँगी। तो ले लेते हैं कुकर और डालते हैं दाल को इसमें। तो देखिए दाल मैंने डाल दी है। अब इसमें फ्रेंड्स काफ़ी सारा पानी डाल दीजिएगा, क्योंकि मैं पानी बाद में ना इसमें ऐड करना पड़े, इसलिए आप पहले से ही पानी इसमें डाल दीजिए। तो मैंने तीन ग्लास के करीब इसमें पानी ऐड कर दिया है और डाल देते हैं ये सभी वेजेस भी इसमें। तो बहुत ही टेस्टी हमारा इस तरह से सांभर बनकर तैयार होता है। फ्रेंड्स ट्राई ज़रूर कीजिए, आपको ये वीडियो बहुत पसंद आने वाली है और झटपट से भी बनकर तैयार होगा। तो देखिए सभी चीज़ें करते हैं अच्छी तरह से मिक्स। और अब हम इसमें डालते हैं कुछ मसाले। तो मसाले देख लेते हैं। तो ये मैं डाल रही हूँ इसमें नमक, एक चम्मच के करीब मैं इसमें नमक ऐड कर रही हूँ। थोड़ा सा हम बाद में भी ऐड करेंगे। तो साथ में ही डाल देंगे इसमें आधा चम्मच हल्दी पाउडर, कलर के लिए बहुत बढ़िया कलर आता है इससे। और दो चम्मच मैं डालूंगी इसमें सांभर मसाला। थोड़ा सा मसाला हम बाद में भी इसमें ऐड करेंगे। तो लीजिए ये मसाले गए इसमें, मिक्स करेंगे इसे अच्छी तरह से एक बार फिर। और फ्रेंड्स अब हमें ज़्यादा समय नहीं लगेगा, कम से कम हाई फ्लेम पर इसे हम चार से पाँच विसल लगवाएंगे और चार पाँच विसल में ये बहुत अच्छी तरह से पककर तैयार हो जाएगा। तो करते हैं ढक्कन को बंद और रखते हैं इसे फ्लेम के ऊपर और चार पाँच विसल के बाद मैं आपको दिखा दूंगी। तो ये देखिए मैंने चार पाँच विसल लगा कर इसे ओपन कर दिया है, मतलब कि जो स्टीम थी सब इसी में ही ख़त्म हुई है, बाद में मैंने ओपन किया है। अभी आपको इसमें पानी ज़्यादा दिखाई दे रहा है, लेकिन ये पानी अभी इसमें दो तीन मिनट हमें इसे बॉईल करना है अच्छी तरह से और इसकी कंसिस्टेंसी बिल्कुल परफेक्ट कर देंगे। अगर बाद में हम पानी ऐड करेंगे ना फ्रेंड्स, तो हमारा जो सांभर का जो टेस्ट है ना वो टेस्ट लेस हो जाता है, बिल्कुल अच्छा नहीं लगता।
तो दो मिनट हो गए हैं ऐसे मैं, मुझे हाई फ्लेम पर पकाते हुए और बहुत अच्छी तरह से दाल भी बिल्कुल घुल चुकी है और सब्ज़ियाँ आप देख रहे हैं बिल्कुल वैसी की वैसी हैं, लेकिन पक अच्छी तरह गई हैं। तो मैंने डाल दिया इसमें इमली का पल्प। इमली को पहले मैंने भिगो कर रख दिया था गर्म पानी में, बाद में मैंने उसे मसल कर अच्छी तरह से पल्प निकाल लिया है और उसे हम छान कर इसमें ऐड कर देंगे। तो बस अब इसे देखिए मुझे पकाते हुए दो तीन मिनट और हो गए हैं क्योंकि मुझे इमली को भी पकाना था। तो इसे रखते हैं अब साइड पर। देखिए गाढ़ा हो गया है सांभर और अब हम तड़का लगाएँगे इसे और बढ़िया फ्लेवर देने के लिए। तो रखते हैं इसे साइड पर और इस फ्लेम पर रखेंगे एक पैन। तो पैन मैंने रख दिया है और दो बड़े चम्मच मैंने डाल दिया है ऑयल। दो चुटकी डाल देंगे इसमें हींग बढ़िया फ्लेवर के लिए, साथ में कुछ सरसों के दाने और थोड़ा सा मैंने मेथी दाना भी लिया है, ज़्यादा नहीं लिया। तो अब इसे फ्राई करेंगे और थोड़े से करी पत्ता भी ऐड करते हैं बढ़िया फ्लेवर के लिए। दो तीन हरी मिर्च हरी मिर्च नहीं, लाल मिर्च भी डालते हैं, सूखी लाल मिर्च। और देखिए अब मैं डालूँगी इसमें कटा हुआ प्याज। तो दो मीडियम साइज़ के प्याज थे जिसे मैंने कट कर लिया है और थोड़ी सी हरी मिर्च भी डालते हैं, थोड़ी नहीं थोड़ी ज़्यादा ही है क्योंकि मुझे इसका फ्लेवर बहुत अच्छा लगता है हरी मिर्च का। तो अब इसे हमें अच्छी तरह से भुनना है जब तक इसका कच्चा फ्लेवर ना ख़त्म हो जाए प्याज का और थोड़ा सा कलर ना चेंज हो जाए। फ्रेंड्स इस तरह से आप तड़का लगाकर सांभर बनाइए, ओहो हो, मैं आपको क्या बताऊँ, बहुत ही ज़्यादा टेस्टी बनता है। ट्राई ज़रूर कीजिए मेरे कहने पर। तो देखिए अब कलर भी चेंज हो गया है ना प्याज का। तो अब डालते हैं इसमें एक चम्मच भर कर जिंजर गार्लिक पेस्ट। जी हाँ, इसे भी अच्छी तरह से मिक्स करेंगे और जिंजर गार्लिक को भी अच्छी तरह से भूनेंगे जब तक इसका कच्चा फ्लेवर भी ख़त्म ना हो जाए। फ्रेंड्स अगर आप इसमें गार्लिक नहीं पसंद करते तो आप सिर्फ जिंजर पेस्ट भी ऐड कर सकते हैं, लेकिन जिंजर गार्लिक दोनों ही बहुत ज़बरदस्त फ्लेवर लेकर आते हैं। तो मैंने एक टमाटर और कट करके लिया है, इसमें डाल दिया है और इसे भी अच्छी तरह से पकाना है। तो अब डालते हैं इसमें कुछ और मसाले। तो पहले हम टमाटर को गलाने के लिए क्या करेंगे, थोड़ा सा नमक इसमें और ऐड कर देते हैं और आधा चम्मच लाल मिर्च का पाउडर, आधा चम्मच के करीब मैंने लिया है धनिया पाउडर यानी कि कोरिएंडर पाउडर, और ये मैंने आधा चम्मच और लिया है सांभर मसाला। तो इसकी जगह आप गरम मसाला का भी इस्तेमाल कर सकते हैं, लेकिन सांभर मसाला तो बहुत बढ़िया फ्लेवर लेकर आता है। तो मिक्स करते हुए अब हमें इस मसाले को पकाना है कम से कम तीन से चार मिनट, जब तक ये टमाटर वगैरह सब अच्छी तरह से पक ना जाएं। तो वेट करते हैं तीन से चार मिनट की। तो ये देखिए फ्रेंड्स, मसाला हमारा बहुत अच्छी तरह से पक चुका है, तीन से चार मिनट हो गए हैं और टमाटर भी देखिए कितनी अच्छी तरह से गल चुके हैं, पक चुके हैं। तो मसाला ज़बरदस्त बन चुका है और खुशबू ज़बरदस्त आ रही है। तो बस अब बारी आती है जो हमने सांभर तैयार करके रखा है ना, इसमें डालने की, और सांभर हमारा बिल्कुल तैयार हो जाएगा। तो डाल देते हैं इसमें।
कलर देखिए आप कितना बढ़िया है और थिकनेस देखिए, कंसिस्टेंसी देखिए। अब देखिए अगर हम बाद में इसमें पानी डालकर इसकी कंसिस्टेंसी परफेक्ट करते हैं ना तो वो फ्लेवर नहीं रहता, वो सांभर अच्छा नहीं बनता, टेस्टलेस हो, हो जाता है। तो इस तरह से आप थोड़ा सा पानी ज़्यादा भी डाल देंगे ना उसे पकाने के लिए, दाल को पकाने के लिए, तो बाद में उसे बॉयल अच्छी तरह से दे दीजिए तो बिल्कुल परफेक्ट बन जाता है। तो कलर देखिए अब कितना ज़बरदस्त आ गया ना। तो बस अब हमारा सांभर बिल्कुल तैयार है। एक बॉयल और अच्छी तरह से आने देते हैं ताकि सभी मसाले जो है ना अच्छी तरह से मिक्स हो जाएं। और इसे आप Idli के साथ खाएं, Vada के साथ खाएं, चावल के साथ खाएं, परांठे के साथ खाएं, जिसके साथ मर्जी खाएं, ये सभी के साथ बहुत टेस्टी लगने वाला है। तो डालते हैं इसके ऊपर खूब सारा हरा धनिया। अब देख, अब देखिए आप कितनी ज़बरदस्त इसकी थिकनेस देखिए कितनी ज़बरदस्त है। बाकी आप अपने ऊपर है या आपके, या आप इसको थोड़ा थिक थिन रखना चाहते हैं या थिक रखना चाहते हैं, जैसा भी आपको पसंद है आप उसी के अकॉर्डिंग इसे बना सकते हैं। लेकिन बनाइए इसी तरीके से, बिल्कुल नया तरीका है, बहुत ज़बरदस्त बनता है। तो दोस्तों कैसा लगा आपको ये रेसिपी? अगर अच्छी लगी है तो प्लीज़ इसे लाइक कीजिए, ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कीजिए और मेरे चैनल को भी ज़रूर सब्सक्राइब कीजिए दोस्तों। फिर मिलती हूँ एक और नई वीडियो के साथ, तब तक के लिए बाय बाय।